अब हम लोग यहाँ पर जो जतने भी हैं जार्खन के बिभीन जिलों से जंगल बचाने जमीन बचाने नदी और पहाड बचाने वाले परिवरन को बचाने वाले लोग हम लोग आज से नहीं लेकिन हम लोग जब से पैदा हुए हैं तब से हम लोग संगर्श कर रहे हैं और हम लोग बड़ी बड़ी लड़ाई भी हम लोगों ने जिता कोईलकारों का लड़ाई जिता नितरहाट का लड़ाई जिता और कितने लड़ाई हम लोग जंगल और जमीन और समाज एक साथ विक्सित होगा यहां के किसान एक साथ विक सिथ होंगे ये हम लोगों का सुरू से ही हम लोग का जारकन अलग राज का सपना था लेकिन आज जिस तरह से जारकन अलग राज बनने के बाद जारकन में जो जमीन का लूट चल रहा है पाचवे अनुसुची जो भारत के समयधान में आदिबासी इलाके को उनका अधिकार ज पूरी तरह से आदिबाशियों के परंपरागत सामुदायिक अधिकार को काही एक वाहक है लेकिन आज की तारीक में राज बनने के बाद 2014 के बाद पांचिवन उसुची का अधिकार है उसको दरकिनार करते हुए रगवर सरकार ने गरमजरुआ आम खास नदी नाला जंगल प वाहां की भूमी बैंक में डालके उसको उन-लाइन जिसको चाह रहा है उसको भेच रहा है तो हम लोगर भी पह любим की बैनक को रद करने के मांग को लेके लगातार संघर्ष करता है आए हैं आज भी हम में का मांग गवर्नर हाउस के पास आए है गवर्नर हाउस से और पूरे राज देश से हम लोग राष्टरपती के नाम से भी मांग सुमपे हैं कि भूमी बेंग को रद किया जाए और 2020 में स्वामित्वा योजना और प्रोपर्टी कार्ड मोधी सरकार ला रही है देश में वो आदिबासी बिरोधी है किसानों के में है उसको पूरी तरह धोस्त करने वाली योजना है उसका हम लोग बिरोध कर रहे हैं और मोधी सरकार से और राष्टरपती से मांग कर रहे हैं कि स्वामित्वा योजना प्रोपर्टी कार्ड को रद करे और उसके साथ ही यहां 1932 का खतियान खतियान पार्ट्टू में ज चेर्ड़ चार्ड हो रहा है उसको रोका जाए हैं और खतियान में आज ओरेजिविनल खतियान मालिक का नाम हटाके दुसरे आदमी का नाम चड़ाया जा रहा है यह जमीन का लूट का एक हिसा है उसको रोका जाए और उनलाइन जमीन करने के बाद यहाँ पर भारी मात भारी संख्या में जमीन का हेरा फेरी के कारण जमीन रसीद उनलाइन नहीं काटा जा रहा है यह सिर्फ इसलिए कि यह जमीन में जो हेर फ जहां पर हलका करमचारी वो जमीन का रशित काटते थे उस बेवस्था को पुनर बहाल किया जाए और नदी जर्नों का पानी कार खाना में नहीं नहीं बड़े किप्टलिस्टों के घराने उदियोग धंदों के लिए नहीं लेकिन किसानों के खेतों में जाए और 2013 का जो जमी कि वकालत करती थी इसको फिर से लागू किया जाए यह हम लोगों का मांग है एक ही कारण है कि अगर पांचवन सुचिक को लागू करेंगे तो ग्राम सभा गाउं के परांपरागत ग्राम सभा गाउं के किसान मजबूत होंगे आदिवासी समुदा मजबूत होगा दलिश स बेने साथ ही यहां का मूल वासि जो कमजोर वर्त है वो मझबूत होगा तो कौन की को मजबूत करना चाहेगा तो जिस तरह से आज की जवर्ग कारपोरेटी राजनीती चल रही है वह राजनीति यह दलितों को आधिवास्यों को कमजोर वर्त-त क vlogs को समुरिट करना नहीं च चाहती है और जिस तरह जब वो लोग सामा जी सांस्कृतिक रूप से मजबूत हो जाएंगे तो यह जो घराने का जो राजनिती जो वनिया पिला के दारू पिला के राजनिती करने की जो एजंडा है उस एजंडा को फुल फिल नहीं किया जा सकता है इसलिए कोई यहां के आधिकारों से लोगों को लाश करने से बचना चाहता है इसलिए आज ता है कि यह 590 को लोगों ने लागू नहीं होने दिया है आज से नहीं हम लोग बार बार बोल रहे हैं हेमन सरकार को बैठाने वाले यही लोग हैं जारखन की जनता है हेमन सुरेन को बैठाया है और हेम और जब भूमी बैंक बनाया, तो रगुवर सरकार को हम लोगों ने चुनवती दिया था, कि आप हमारे बिरोध में काम कर रहे हैं, हमारे लोगों को जो यहाँ पर समाज की बात करते हैं, और यहाँ का जमीन बचानी की बात करते हैं, उनको आप दोईस द्रोह करा रहे हैं, ह आप को नहीं चलना है, आप सिबू-सोरेन का बेठा है, आप का पिता झी गुरुदििस rather महारेन के खिलाप लड़ा था, आप आजके तारिक में आपको आजके महारेन के खिलाप आपको लडंड ना पडेगा, आप अड्डानी अंबानी का आप उन प्टार नहीं बन सकते हैं जो आपको यहाँ परसता में बिठाया है, उनकी राजनिती, आपको यहाँ के धूमी पुत्रों की राजनिती आपको करनी होगी, यही बात तो बोलने के लिए हम लोग आए हैं। हम लोग बोल रहे हैं कि आपको सुधर ना होगा, सुधर जाओ, आपको सुभा नहीं देगा, नए तो वही हासर होगा, किसान लड़ रहे हैं, आदिबासी लड़ रहे हैं, महिला जहल रहे हैं, युवा जहल रहे हैं, तब हमारे पास आकरी लड़ाई, हम लोग को पता है, इ यहाँ के दलित और सोशितों का राजनिति करना पड़ेगा और जिस सपना का जार्खन बनाने की बात हुई थी वो 22 साल में नहीं पूरा हुआ गटबंधन की सरकार से हम लोग कहना चाहते है कि ये दो साल आपको सपनों का जार्खन का सपना पूरा नहीं हुआ है उसकी राजनिति करनी होगी इसी बात को तो कहने के लिए आये है